Hello friends, welcome to my channel Technical Surendra. तो आज का हमारा टॉपिक है फ्रेंड्स, y parameters को z parameter के रूप में कैसे लिखते हैं। Y parameter y parameter in terms of terms of z parameter। ठीक, तो ये मैं बता दूं कि ये जो video है इसकी अगर क्वालिटी में आपको थोड़ा सा अगर कंप्रोमाइज़ करना पड़े तो प्लीज़ करिएगा, क्योंकि मेरा जो मोबाइल है या कैमरा है वो ख़राब हो चुका है। तो मैं ये video बनाने जा रहा हूँ, प्लीज़ तो एडजस्ट कीजिएगा। आपको मैं कोशिश करूँगा कि थोड़ा बड़ा बड़ा लिखूँ जिससे समझ में आए। Y parameter in terms of Z meter. अब y parameter Z parameter के रूप में कैसे लिखते हैं? Z parameter का इक्वेशन होता है V one equal to Z one one I one, ठीक, plus Z one two I two, ठीक। दूसरा इक्वेशन होता है V two equal to Z two one I one plus Z two two I two. ये z parameter का इक्वेशन है या समीकरण है। इसके बाद आओ, इसके बाद आ जाओ z parameter के बाद आ जाओ y parameter में क्या इक्वेशन होती है। Y parameter में y parameter की इक्वेशन होती है I one I two, I one equal to होता है Y one one I one, वो V one plus Y one two V two, I two equal to होता है Y two one V one Y two two V two. ये y parameter, ये जेड मीटर। अब जेड वन वन की वैल्यू अगर पूछी जाए तो होती है V one upon I one. Z one one equal to V one है तो one one V one upon I one, कब? जब आई टू का वैल्यू शून्य हो, ये होता है। ऐसे ही वाई वन वन का वैल्यू क्या होता है? I one upon V one, जब we to का वैल्यू शून्य हो। कब? We to का वैल्यू शून्य हो। और यहाँ पे क्या है? आई टू का वैल्यू। कोई बोले I one upon V one होता है, करेक्ट है। I one अगर कोई बोले Z one one equal to V one upon I one, तो Y one one equal to इसी का उल्टा रख लो one upon Z one one, ये रख लो, क्योंकि देखो V one upon I one है तो इसका अपोज बटे में कर लेंगे तो क्या आएगा? I one upon V one ही आएगा। ये क्या आएगा? One upon V one upon I one, ये हो गया I one upon V one. तो ये क्या वाई वन वन और one upon Z one equal है, ये गलत है क्योंकि इनकी कंडीशन अलग है। इसमें I two equal to zero है, इसमें V two equal to zero है, दोनों की कंडीशन अलग अलग है, दोनों की कंडीशन है। इक्वेशन आपका जो मान है, जो वैल्यू है Z one one equal to V one upon I one, ये करेक्ट है, लेकिन इसकी कंडीशन क्या है? इसकी कंडीशन है I two equal to zero.
तो ऐसा नहीं लिख सकते कि Y one one equal to direct one upon Z one one लिख दें, ये गलत है। इसकी कंडीशन अलग है, इसमें V two equal to zero है, इसमें I two equal to zero है। इसीलिए हम y parameter को z parameter के रूप में लिखते हैं चेंज करके। कैसे? चेंज करके। अब हम यहाँ पे पढ़ेंगे y parameter को z parameter के रूप में, ठीक है। तो देखो ये हमारी इक्वेशन नंबर फर्स्ट थी, ये इक्वेशन नंबर सेकंड थी, ठीक। अब इस इक्वेशन नंबर वन में इस इक्वेशन नंबर वन में हम क्या करना है, इक्वेशन नंबर वन में Z to to से गुणा कर दो और इक्वेशन नंबर वन में टू में Z one two से गुणा कर दो। ऐसा क्यों, अभी पता चलेगा। Z to to से गुणा कर रहे हैं इस वाले में और इसमें Z one two से कर लो गुणा। V V one equal to Z two two Z one one I one plus Z two two Z one two I two, यहाँ पे Z one two V two Z two two Z two one I one और जेड वन टू से गुणा है ना, वन टू, और ऐसे ही यहाँ पे Z two two Z one two और आई टू। इससे ये आई टू का टर्म जब इस वाले इक्वेशन से इक्वेशन नंबर तीन से इक्वेशन नंबर चार को घटाएंगे तो ये माइनस ये माइनस ये माइनस, तो ये कैंसिल हो जाएगा। बचेगा क्या, बचेगी ये equation Z two two V one minus Z one two V two बराबर Z two two I one Z one one, ये वाला माइनस ये Z two two Z one two I one, ये इक्वेशन बचेगी। अब क्या आएगा, अब आएगा I one equal to क्या आ जाएगा, ये आया Z two two V one minus Z one two V two, यहाँ पे आएगा, यहाँ पे I one I one common ले लो तो क्या आएगा Z one one Z two two minus Z two two Z one two, तो ये हो गया।
जब से दवाई नहीं कर
अब इसमें I one equal to आ रहा है, I one equal to आ रहा है जेड टू टू अपॉन ये वाला नीचे आएगा Z one one Z two two minus Z two two into Z, एक सेकेंड देखो, Z two two V one minus Z one two V two, Z two two, ये जेड टू वन था यहाँ पे, तो ये आ जाएगा माइनस में जेड टू वन, तो ये जेड टू वन, तो ये Z two two one into Z one two, और ये we one multiply में था तो V one minus Z one two upon Z one one Z two two minus Z two one Z one two into क्या आएगा we to. ये आ गया I one का वैल्यू, किसका आ गया I one का वैल्यू। ये आपके सामने है I one का वैल्यू, I one का value Z two two upon Z one one Z two two minus Z two one into Z one two into V one minus this, ये आ गया। अब इसकी ये किसका इक्वेशन बना लिया हमने, इक्वेशन नंबर पाँच। इक्वेशन नंबर पाँच जो हमारा बना वो इन टर्म्स ऑफ, अगर हम जेड पैरा y parameter में जाएं तो y parameter की इक्वेशन होती है I I one equal to Y one one V one plus Y one two V two होती है। तो we one we one है, we to की जगह we to है, तो वाई वन वन की जगह पे ये मिला और वाई वन टू की जगह पे माइनस साइन के साथ ये मिला, ताकि यहाँ पे बीच में प्लस रहे, माइनस साइन के साथ ये मिला ताकि बीच में प्लस रहे, ठीक है। तो ये इतना नोट कर लीजिए और इसके बाद का मैं अभी कंटिन्यू करता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। तो इतना नोट कर लीजिए, इतने के बाद जो आगे का पार्ट है वो मैं अभी कंटिन्यू ही कर रहा हूँ। तो इसी तरीके से हम इसी तरीके से हम आई टू का इक्वेशन बनाएंगे। कोशिश करिएगा नोट करने के बाद आई टू का इक्वेशन कैसे बनेगा। आई टू का मैं हिंट दे देता हूँ कि अब हमें I one को एलिमिनेट करना है। तो I one को जब ख़त्म करने के लिए इस दोनों इक्वेशन में से I one को ख़त्म करने के लिए इसमें अगर जेड वन टू से गुणा किया जाए और इसमें जेड टू वन से, तो इक्वेशन नंबर जो फर्स्ट है, जो समीकरण नंबर वन में किससे गुणा करना है, इधर जेड टू वन है तो इसमें पूरे में जेड टू वन से, तथा समीकरण दो में समीकरण दो में किससे, जेड टू वन है इधर, इधर जेड वन वन है, जेड वन वन से, ताकि I one खत्म हो जाए और आई टू के टर्म्स में इक्वेशन आ जाए। तो पहले वाले इक्वेशन में जेड टू वन से गुणा करेंगे तो Z two one V one बराबर Z two one Z one one V one plus Z two one Z one two I two. इस वाले इक्वेशन में किससे, जेड वन वन से, तो Z one one V two Z one one into Z two one V one plus इस वाले में भी किससे, जेड वन वन से, तो ये आया Z one one Z two two, ये क्या आया आई टू।
ये बनी। इसमें से इस इक्वेशन को घटा देते हैं, माइनस माइनस माइनस। ये इक्वेशन नंबर कौन थी, ये मान लो सिक्स थी और ये थी सातवीं। ठीक फ्रेंड्स, ऐसा नहीं है कि video में आप देखते जा रहे हैं, कोई कोई मैंने video देखे, मैं किसी की वो नहीं कर रहा हूँ। मैंने एक video देखा, स्टडी पावर पॉइंट एक चैनल है, उसमें वो पहले से ही सब कुछ लिखा रहता है। वो जो टीचर हैं वो केवल उस चीज़ को एक्सप्लेन करते हैं, वो नोट्स जो आते हैं वो पहले से ही बने हुए हैं। अगर आप इस चीज़ को प्रैक्टिकली नहीं बताएंगे तो प्रैक्टिकली नहीं आएगा। आप मेरे साथ डेरिवेशन करते हुए चलिए, video को रोक रोक के करते हुए चलिए, उससे आपको एक अलग, आपने अगर एक बार डेरिवेशन कर लिया, देखना मूवी की तरह बात अलग हो जाती है, ठीक है, तो उससे इम्पैक्ट अलग पड़ता है, ठीक है। अब इसको घटाया तो आया Z two one V one minus Z one one V two बराबर, इस वाले से इसको घटाएंगे तो ये कैंसिल हो जाएगा एक जैसा। देखो Z one one Z two one Z one one Z two one V one V one बराबर में क्या बचा, Z two one Z one two minus I two common ले लें, Z one one Z two two, I two common ले लिया, ठीक, ये बचा। तो आई टू बराबर क्या आ जाएगा, आई टू बराबर आ जाएगा Z two one upon Z two one Z one two minus Z one one Z two two into V one. हम इस वाले पूरे टर्म को यहाँ पे डिवाइड कर रहे हैं, into V one minus Z one one upon Z two one Z one two minus Z one one Z two two into V two, ठीक। अब ये इक्वेशन किसके टर्म पे बढ़ गई, ये इक्वेशन बढ़ गई उस टर्म्स में। आई टू का इक्वेशन क्या होता है, आई टू का इक्वेशन देखो क्या होता है, Y two one V one plus Y two two Y two two V two. तो I two equal to I two equal to Y two one V one plus Y two two V two. तो वाई टू वन कंपेयर करेंगे we one की जगह we one, तो Y two one equal to Z two one upon Z two one Z one two minus Z one one Z two two, ठीक। और ये Y two two equal to minus Z one one upon Z two one Z one two minus Z one one Z two two, ये बन गई इक्वेशन। अब मैं कुछ चीज़ें आपको डिफाइन कर देता हूँ। हम जब मैट्रिक्स फॉर्म में लिखते थे तो Z one one Z one two Z two one और जेड टू टू लिखते थे। तो इसका अगर हम अगर सपोज that ये जेड मैट्रिक्स है, इसका हम वैल्यू निकालें, एक मैट्रिक्स की वैल्यू क्या होती है, इसका गुणा इसके साथ Z one one into Z two two minus minus आता है, फिर इसका गुणा इसके साथ होता है तो Z two one into Z one two ये होता है। इसको बोलते हैं डेल्टा जेड। अगर इसको डेल्टा जेड बोल लें इस पूरे समीकरण को, तो ये क्या है देखो Y two one equal to Z two one, अगर Z one one into Z two two minus Z two one into Z one one, यहाँ से माइनस कॉमन ले लो तो क्या आ जाएगा Z one one into Z two two minus Z one two into Z two one, ये आ गया। ऐसे ही वाई टू टू में आ जाओ, माइनस जेड वन वन है, माइनस और कॉमन ले लें तो क्या बचेगा Z one one Z two two minus Z two one into Z one two, ये आ गया। देखो अब हम वाई टू वन की जगह क्या लिख सकते हैं, वाई टू वन की जगह लिख सकते हैं वाई टू वन की जगह लिख सकते हैं Z two one upon minus del Z. यहाँ पे वाई टू टू की जगह क्या लिख सकते हैं, ये ये cancel, Z one one upon del Z. ऐसे ही यहाँ पे जब I one की वैल्यू क्या आई थी, I one की वैल्यू आई थी जेड टू टू, एक सेकेंड, I one की वैल्यू कंपेयर करने पे क्या आई थी, I one की वैल्यू कंपेयर करने पे आई थी Z two two upon Z one one Z two two minus Z two one Z one two, ये आई थी। इसको क्या लिखा जा सकता है, I one equal to Z two two, वो sorry Y one Y one one equal to Z two two upon del Z, और ऐसे ही Y one two equal to minus Z one two upon del Z आ जाएगा। तो इस तरीके से हम y के जो पैरामीटर हैं उसको z के पैरामीटर के फॉर्म में लिखा जा सकता है। ठीक है, z के फॉर्म के पैरामीटर के रूप में कैसे लिखा जा सकता है, मैं चारों पैरामीटर एक साथ लिख के बता देता हूँ। जैसे कि वाई वन वन पूछा जाए तो वाई वन वन हो जाएगा Z two two upon del Z, क्या हो जाएगा Z two two upon del Z. देखो हमसे क्या पूछा गया, वाई वन वन तो Z two two upon del Z, और Y one two Y one two क्या हो जाएगा minus Z one two upon del Z. देखो वाई वन वन है तो यहाँ Z two two upon del Z, Y one two है तो यहाँ माइनस साइन के साथ जेड वन टू, यानी अगर सम दो दो चार करने पे अगर सम संख्या आएगी तो प्लस साइन है, विषम संख्या आएगी तो माइनस साइन है। वाई टू वन, ठीक, वाई टू वन का क्या होगा माइनस जेड, देखो माइनस वाई टू वन का जेड टू वन है, वाई टू वन का जेड टू वन है, ठीक, विषम है तो माइनस है, अपॉन डेल जेड, और वाई टू टू का Z one one upon del Z. इस तरीके से हम इसको याद रख सकते हैं। ऐसे ही सारे पैरामीटर्स को एक दूसरे के रूप में लिखा जा सकता है, बट आपको कंडीशन याद रखनी पड़ेगी कि सारे में कंडीशन अलग अलग होती है, आप डायरेक्टली किसी पैरामीटर को डिफाइन नहीं कर सकते। अब मैं एक एग्जाम्पल लूँगा नेक्स्ट video में, उस video में मैं थ्रू बता दूंगा आपको कि एक पैरामीटर को दूसरे पैरामीटर के फॉर्म में कैसे लिखा जा सकता है। ठीक है, तो thanks for watching. Please मेरे सब्सक्राइबर आप लोग बहुत बहुत धन्यवाद, और मेरे सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं, प्लीज़ आप उन सब्सक्राइबर को और video को शेयर कीजिए ताकि सब्सक्राइबर और बढ़ें और मैं आपको और सब्जेक्ट और सब्जेक्ट्स अरेंज करा सकूँ। Thanks for watching my channel Technical Surendra.